दोस्तों यूनाइटेड नेशन में आखिरकार एक बड़ा इलेक्शन जीतकर भारत ने दिखा दिया कि दुनिया भर के देश हर मोड़ पर भारत के साथ खड़े हैं और चाहते हैं कि भारत संयुक्त राष्ट्र में ज़्यादा डिसीज़न मेकिंग रोल निभाए, जिसको लेकर आ रही हमारी पहली अपडेट काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन में भारत की ताकत देखकर चीन हैरान रह गया। वहीं पर हमारी आज की दूसरी अपडेट अजरबैजान को लेकर है, जिसने अर्मीनिया के पास मौजूद भारतीय हथियारों का मज़ाक उड़ाया और अब वह इसकी कीमत चुका रहा है, क्योंकि भारत द्वारा सप्लाई किए गए एक हथियार की वजह से अजरबैजान का अर्मीनिया पर सबसे बड़ा एडवांटेज खत्म हो चुका है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इन दोनों ही इंटरेस्टिंग अपडेट को डिटेल से समझते हैं। दरअसल दोस्तों, सामने निकल कर आ रही लेटेस्ट अपडेट के अनुसार यूनाइटेड नेशन में इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में प्रेसिडेंट की इलेक्शन कराए गए और एक बार फिर से भारत द्वारा नॉमिनी जगजीत मैम ने इस इलेक्शन में सभी को हराकर एक तरफा जीत हासिल की। जगजीत मैम भारत में इंडियन रेवेन्यू सर्विस की एक आउटस्टैंडिंग ऑफिसर रह चुकी है, जिन्होंने 35 वर्ष तक देश के अंदर अलग अलग पदों पर अपनी सेवा दी, जिसके बाद उन्होंने 2015 में इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में अपनी सेवा देना शुरू किया और 2021 में ये पहली बार प्रेसिडेंट के पद के लिए चुनी गई थी, जिसके बाद अब फिर से यूनाइटेड नेशन में चुनाव के बाद सबसे ज़्यादा वोट हासिल करके 2025 से 30 के टर्म के लिए उन्हें इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के प्रेसिडेंट के तौर पर चुना गया है, जो भारत के लिए एक काफ़ी बड़ी जीत है। इस इलेक्शन में जगजीत पवादिया मैम को टोटल 41 वोट मिले, जबकि दूसरे नंबर पर जो कैंडिडेट मौजूद था, उसे सिर्फ़ 30 वोट ही मिल सके। इस बड़े अंतर को हम एक तरफा जीत के तौर पर करार दे सकते हैं और ये इस बात का प्रतीक है कि यूनाइटेड नेशन में लगभग हर देश आज भारत के साथ खड़ा है। इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड एक काफ़ी महत्वपूर्ण संगठन है जो कि यूएन के अंतर्गत ही स्वतंत्र रूप से काम करता है और इसके पास काफ़ी हद तक न्यायिक शक्ति भी मौजूद है, जो इस ऑर्गेनाइजेशन को नारकोटिक्स कंट्रोल करने के लिए काफ़ी शक्तिशाली और महत्वपूर्ण बनाती है, जिसमें एक भारतीय महिला का फिर से प्रेसिडेंट चुना जाना इस बात को दर्शाता है कि दुनिया भारत पर कितना भरोसा करती है और इसका असर हम यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से लेकर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में होने वाले बदलाव पर भी देख सकेंगे, क्योंकि भारत ग्लोबल साउथ का नेतृत्व करते हुए सभी देशों के लिए समान प्रतिनिधित्व की डिमांड कर रहा है और अब मेजोरिटी देश भारत के साथ आ चुके हैं, जिसकी वजह से हमें ये कहने में बिल्कुल भी हिचकिचाहट नहीं होगी कि अगर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पर्मानेंट सीट और वीटो पावर के लिए कोई चुनाव कराया जाए और जनरल असेंबली में इसका फैसला होता है तो उसमें भारत को सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे और हमारे विरोध में गिनती के देश ही खड़े हो सकते हैं। इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में इलेक्शन के दौरान भारत की यह बड़ी जीत एक अहम इवेंट है, जिसका असर हम आगे यूएन में भारत की मज़बूत आवाज़ और प्रभाव के तौर पर देख सकेंगे, ताकि यूनाइटेड नेशन में ज़रूरी बदलाव हो सके और ये संगठन बदलती दुनिया के साथ बदल सके। बहरहाल बढ़ते हमारी दूसरी अपडेट की तरफ़। तो दोस्तों, ये अपडेट आर्मीनिया और अजरबैजान को लेकर आ रही है। दरअसल अजरबैजान ने आर्मीनिया और भारत की दोस्ती को देखते हुए पाकिस्तान का हाथ पकड़ लिया था।
अजरबैजान जो तुर्की और पाकिस्तान के साथ मिलकर लगातार भारत को परेशान करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कश्मीर मामले में पाकिस्तान का समर्थन करता दिखा, आज भारत के एक डिफेंस सिस्टम से उसके सबसे शक्तिशाली हथियार बर्बाद हो चुके हैं, जिनकी ताकत से वह अर्मीनिया को युद्ध में हरा चुका है। दरअसल एक विश्वसनीय डिफेंस सोर्स में पब्लिक किए गए आर्टिकल के अनुसार भारत द्वारा सप्लाई किया गया आकाश एयर डिफेंस सिस्टम अर्मीनिया के लिए सबसे बड़ा रक्षा कवच बन चुका है। 2020 के युद्ध में अजरबैजान ने तुर्की से मिले बैरक्तर टीबी टू ड्रोन का इस्तेमाल करते हुए अर्मीनिया को काफी नुकसान पहुंचाया था। कई ऐसी फुटेज देखने को मिली थी जिसमें अजरबैजान के ड्रोन अर्मीनिया के मिलिट्री कॉन्वॉय पर आसमानी हमला करते और उन्हें कुछ मिनटों में बर्बाद कर देते थे। पर अब अर्मीनिया के पास मौजूद आकाश एयर डिफेंस सिस्टम की वजह से ऐसा दृश्य दोबारा देखने को नहीं मिलेगा। यानी एक्सपर्ट का मानना है कि आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम की डील जो अर्मीनिया ने भारत से 6000 करोड़ रुपए की कीमत पर की, उसके इस्तेमाल से अर्मीनिया अजरबैजान के पास मौजूद ड्रोन एडवांटेज को पूरी तरह से खत्म कर चुका है। अगर हम आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम को जल्दी से समझने की कोशिश करें तो ये सिस्टम 45 किलोमीटर की दूरी तक किसी भी तरह के हवाई खतरे को तबाह करने में सक्षम है। आकाश मिसाइल 100 मीटर से लेकर 20 मीटर की ऊंचाई पर आवाज की रफ्तार से साढ़े तीन गुना तेज उड़ रहे टारगेट को नष्ट कर सकता है और इसकी किल प्रोबेबिलिटी 88 परसेंट की है, जिसको पांच सेकंड में दूसरी मिसाइल लॉन्च करके अट्ठानवे दशमलव पांच परसेंट तक बढ़ाया जा सकता है। कुल मिलाकर समझने की कोशिश करें तो भारत के खिलाफ बयान देकर अजरबैजान ने अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मार ली और अब उसकी वह शक्ति निष्क्रिय हो चुकी है जिसके दम पर वह अर्मीनिया से लोहा लेने की हिम्मत कर सकता था। पर भारत यहीं पर नहीं रुकने वाला, बल्कि हम आगे अर्मीनिया को ब्रह्मोस मिसाइल की भी सप्लाई कर सकते हैं, जो अर्मीनिया को अजरबैजान पर एक बड़ा एडवांटेज दे सकता है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। दोनों ही खबरों के ऊपर अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।